हर हर महादेव सभी मित्रों को welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। डेली Current Affairs की सीरीज़ में आज ये हमारी सातवीं वीडियो है और रोज़ की तरह ही आज भी सेशन के लास्ट में हम जीके के कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन और देखते हैं पहला current affair. Smartphone brand OnePlus ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में जसप्रीत बुमराह को चुना है। कुछ अन्य तथ्य जान लेते हैं। अभी हाल ही में बिलीव इन स्पोर्ट्स के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में पीवी सिंधु और मिशेल ली को चुना गया था। पीवी सिंधु के बारे में कुछ तथ्य जानते हैं। यह एक विश्व वरीयता प्राप्त भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और इन्होंने भारत की ओर से ओलंपिक खेलों में महिला एकल बैडमिंटन का रजत पदक भी जीता था और इनको सिल्वर गर्ल के नाम से भी जानते हैं और ये पदक इन्होंने 2016 के रियो ओलंपिक में जीता था। पीवी सिंधु के कोच हैं पुलेला गोपीचंद्र। कुछ अन्य ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर जान लेते हैं। वीवो के हैं विराट कोहली, नाडा जिसका फुल फॉर्म है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं Sunil Shetty. Fit India movement के ब्रांड एम्बेसडर हैं कुलदीप हांडू और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर हैं माधुरी दीक्षित। और हरियाणा में जो कैंपेन चल रहा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसकी ब्रांड एम्बेसडर हैं साक्षी मलिक। तो इतनी बातें आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। उड़ीसा राज्य सरकार ने पुलिस में ट्रांसजेंडर की भर्ती को स्वीकृति प्रदान करी है। अन्य तथ्य में देखते हैं, प्रतिवर्ष transgender day of visibility thirty first March को ऑब्जर्व किया जाता है। उत्तर प्रदेश ने अभी पिछले महीने ही कुशीनगर में पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी खोलने की योजना बनाई है और सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में इसको थर्ड जेंडर के रूप में नामित किया था। अगला देखते हैं, आईएमडी द्वारा जारी विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2021 में स्विट्जरलैंड शीर्ष पर रहा है और दूसरा स्थान प्राप्त किया है स्वीडन ने, तीसरे स्थान पर डेनमार्क रहा है और भारत का इसमें तैंतालीसवां स्थान रहा है। इस सूचकांक को आईएमडी द्वारा जारी किया जाता है जिसका फुल फॉर्म है institute for management and development. इसके हेडक्वार्टर लौसाने स्विट्ज़रलैंड में स्थित है। कुछ अन्य सूचकांक में भारत की रैंक देख लेते हैं। जेंडर गैप सूचकांक में भारत की रैंक है 140। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत चालीसवें स्थान पर है। वर्ल्ड हैप्पीनेस सूचकांक में भारत की रैंक है एक सौ उनतालीस। मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक है एक सौ इकतीसवीं। हेनले पासपोर्ट में भारत की रैंक है पचासवीं और भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत छियासवें नंबर पर रहा है। अगला देखते हैं। भारत और भूटान के मध्य पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग विकसित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। पर्यावरण की बात आई है तो जान लेते हैं, हम प्रत्येक वर्ष पाँच जून को पर्यावरण दिवस ऑब्जर्व करते हैं, जिसकी शुरुआत 1972 में स्टॉकहोम सम्मेलन से हुई थी और हम लोगों ने अपना पहला पर्यावरण 1974 को मनाया था। अगला करंट अफेयर देखते हैं। हाल ही में जापान देश ने अपने यात्रियों के लिए वैक्सीन पासपोर्ट उपलब्ध करवाने की घोषणा की है और यह जुलाई से शुरू हो जाएगा। यह डिजिटल फॉर्म में ना होकर एक कागज़ पे होगा जिसमें यात्रा करने वाले की सभी डिटेल्स होंगी। इवन उसमें यह भी होगा कि उस व्यक्ति ने कौन सी वैक्सीन लगवाई है और कितने डोज वो ले चुका है उसके। जापान के बारे में कुछ तथ्य जान लेते हैं। जापान की राजधानी है टोक्यो। जापान की करेंसी है येन और वर्तमान में जापान के प्रधानमंत्री हैं योशिहिडे सुगा। अगला करंट अफेयर देखते हैं हम। भारतीय नौसेना और यूरोपीय संघ नौसैनिक बल का प्रथम संयुक्त अभ्यास I N E U now for Aden की खाड़ी में शुरू हुआ है। इस अभ्यास में चार नौसेनाओं भारत, स्पेन, फ्रांस और इटली के कुल पाँच युद्धपोत हिस्सा लेंगे। अब सैन्य अभ्यास की बात हुई है तो कुछ महत्वपूर्ण सैन्य अभ्यास हम देख लेते हैं। एक्स डेजर्ट नाइट युद्ध अभ्यास इंडिया और फ्रांस के मध्य होता है, जो 2021 में जोधपुर में संपन्न हुआ था। और इसमें याद रखने वाली एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इस युद्ध अभ्यास में राफेल ने पहली बार भाग लिया था। डस्टलिक युद्ध अभ्यास इंडिया और उज्बेकिस्तान के मध्य होता है और 2021 में ये रानीखेत उत्तराखंड में संपन्न हुआ था। खंजर युद्ध अभ्यास भारत और किर्गिस्तान के मध्य होता है। 2021 में ये बिश्केक में हुआ था, जो कि किर्गिस्तान की राजधानी है। वरुण युद्ध अभ्यास भारत और फ्रांस के मध्य होता है, इसमें नेवी हिस्सा लेती है। और गरुड़ युद्ध अभ्यास भी भारत और फ्रांस के मध्य होता है, परंतु ये एयरफोर्स के बीच होता है। शक्ति युद्ध अभ्यास भी भारत और फ्रांस के मध्य होता है, इसमें ज्वाइंट मिलिट्री हिस्सा लेती है। गरुड़ शक्ति युद्ध अभ्यास भारत और इंडोनेशिया के मध्य। और अभी पिछले दिनों ही शांतिर अग्रसेना युद्ध अभ्यास संपन्न हुआ था, जो भारत और बांग्लादेश के मध्य हुआ था और ये शेख मुजीबुर रहमान की सौवीं वर्षगांठ पर हुआ था। तो इनको आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं।
आज़ादी के अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत सत्याग्रह कार्यक्रम जबलपुर के मध्य प्रदेश में आयोजित हुआ है। यह कार्यक्रम जबलपुर में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ 1923 में हुए झंडा सत्याग्रह की याद में मनाया गया है। अगला करंट अफेयर देखते हैं। विश्व सिकल सेल दिवस हम 19 जून को ऑब्जर्व करेंगे। इस अवसर पर जनजातीय कार्यक्रम मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा दूसरे सिकल सेल कॉन्क्लेव का वर्चुअल तरीके से शुभारंभ किया गया है। सिकल सेल के बारे में जान लेते हैं तो सिकल सेल रोग एक आनुवंशिक बीमारी है। यह व्यक्ति की लाल रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करती है। और अभी पिछले कुछ दिन पहले ही राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने उड़ीसा के संबलपुर जिले में अपना पहला सिकल सेल संस्थान स्थापित किया था। उड़ीसा की बात हुई है तो इसके बारे में कुछ तथ्य जान लेते हैं। वर्तमान में उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, जिनके द्वारा अभी एक या दो दिन पहले ही beyond here and other poems नाम की एक पुस्तक लॉन्च करी गई है, जिसको विष्णुपद सेठी द्वारा लिखा गया है। उड़ीसा के वर्तमान में राज्यपाल हैं गणेशी लाल। उड़ीसा में ही आपको व्हीलर द्वीप मिलेगा, जिसका नाम बदलकर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया है। और भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम भी राउरकेला में बन रहा है, जिसका नाम है बिरसा मुंडा स्टेडियम। और इसकी राजधानी, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में ही देश का पहला फायर पार्क खोला जा रहा है। और दस रुपये के नोट पर भी जो हम ऑब्जर्व करते हैं वह उड़ीसा में स्थित कोणार्क सूर्य मंदिर है, जिसको हम ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जानते हैं। तो उड़ीसा के विषय में आप इतने तथ्य ध्यान रखिएगा। तो चलिए करंट अफेयर की श्रृंखला में आज के लिए इतना ही। अब देखते हैं हम स्टैटिक जीके के कुछ क्वेश्चंस। सबसे अधिक घातक क्लोरोफ्लोरोकार्बन के रूप में हम फ्रियान को जानते हैं। अम्ल वर्षा के संकेतक के रूप में लाइकेन का प्रयोग किया जाता है। भारत का मशरूम शहर सोलन, जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है, इसको बोला जाता है। और भारत में जल प्रदूषण नियंत्रण कानून वर्ष 1974 में लागू किया गया था। धुंध कोहरे का निर्माण धुएं प्लस कोहरे के मिश्रण से होता है। राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग संस्थान, जिसको हम नीरी भी कहते हैं, इसके मुख्यालय नागपुर में स्थित हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद सभी को।